Video शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है। ये जो वीडियो है इसे बनाने में लगभग दो घंटे स्पेंड हुए हैं, खर्च हुए हैं, और ये आपकी असिस्टेंस के लिए है, आपकी सहायता के लिए है। तो बस आपसे रिक्वेस्ट यही है कि अगर आपको ये वीडियो 20% भी पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा, और आपको बहुत अच्छा लगे तो आपकी चॉइस है कि आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बस यही रिक्वेस्ट थी, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इन बातों पर ध्यान करिएगा। अब हम वीडियो में कंटेंट को डिस्कस करते हैं। इधर हम लोग जो राजस्थान IT job fair है उसमें जो कंपनीज़ हैं उनकी अभी डिटेल्स लेटेस्ट अपलोड हुई है, अपडेट की गई है। इसमें 500 प्लस कंपनीज़ कंफर्म है और वैकेंसीज़ का जो नंबर है वो भी अब चालीस हज़ार के आसपास रहने वाला है। कंपनीज़ 500 प्लस है और कैंडिडेट्स अभी तक एक लाख छः हज़ार तीन सौ तीस रजिस्टर्ड हुए हैं। तो ये कुछ आपके सामने नई लेटेस्ट अपडेट है जो शेयर करनी थी। इसके अलावा आपकी एजुकेशन के अकॉर्डिंग कौन सी कंपनी में आप अप्लाई कर सकते हैं वो भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। जब मैं इस वेबसाइट को एक्सप्लोर कर रहा था तो मुझे यहाँ अभी तक जो अ, सबसे नई चीज़ मिली है वो ये है कि इसके अंदर टेंथ पास कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी तक मुझे ये पता है कि इसमें मिनिमम टेंथ पास स्टूडेंट्स या कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखते हैं आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग कौन सी कंपनीज होती है। आप अगर टेक्निकल फील्ड से हैं तो टेक्निकल फील्ड के लिए कौन सी वैकेंसीज है। अगर आप नॉन टेक्निकल मतलब ऐसी डिग्री डिप्लोमा जो टेक्निकल नहीं है, तकनीकी नहीं है, उसके लिए कौन सी नौकरी या कंपनीज रहने वाली है। और ये बहुत सिंपल तरीका रहने वाला है इन कंपनीज़ को एक्सप्लोर करने का आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। वो कंपनी सर्च के ऊपर टच करना है, उसके बाद में हमारे सामने प्रोसेसिंग शुरू होती है और ओपन हो जाती है। तो यहाँ पर आपके सामने ये जो जॉब सीकर रजिस्ट्रेशन के जस्ट नीचे highest qualification, work experience, company sector oblique industry, company name और डोम जोन जो है इनके बारे में कुछ डिटेल्स दी हुई है। इसमें हम तीन या चार अलग-अलग एजुकेशन बैकग्राउंड यानी सबसे अलग-अलग तरीका जो है वो ये रहेगा कि हम अलग-अलग एजुकेशन के अकॉर्डिंग अलग-अलग कंपनीज चूज़ करेंगे, फिर उनका एरिया देखेंगे, उनकी कंपनीज सर्च करेंगे, कंपनीज की लिस्ट सर्च करेंगे। तो हम तीन एग्जाम्पल देखेंगे इसके अंदर। हम हाईएस्ट क्वालिफिकेशन की बात करें तो पहले तो हम ये देख लेते हैं कि इसमें कौन-कौन सी क्वालिफिकेशंस अवेलेबल है, कौन-कौन सी शिक्षा क्लास या डिग्री डिप्लोमा अवेलेबल है। तो यहाँ tenth, twelfth, fifth pass, eighth pass भी शो हो रही है। इसका मतलब अगर ये शो हो रही है तो यहाँ इस कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं, जो जिनकी शिक्षा tenth, twelfth, fifth, eighth class है, उनसे लेके और हायर स्टडीज़ के अंदर engineering, M Com, M S C, M O T, M Ped, M pharma, P G diploma, R K C L, Tally के जो कोर्सेज हैं उनके कैंडिडेट्स के लिए भी जॉब रहने वाले हैं। तो ये इस वेबसाइट के अकॉर्डिंग फिफ्थ क्लास से, फिफ्थ क्लास पास से लेके हायर स्टडीज़ तक कैंडिडेट्स के लिए जॉब बता रही है। अब हम यहाँ पर एक एग्जांपल ले लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम जो है वो पहला एग्जाम्पल हमारा एक बैचलर ऑफ साइंस के सब्जेक्ट से शुरू करते हैं। जैसे हमने बीएससी चूज़ किया हाईएस्ट एजुकेशन में, उसके बाद हम यहाँ कंपनी सेक्टर इंडस्ट्री चूज़ करेंगे। ध्यान रखिएगा, आपने बीएससी किया है तो आपका बीएससी साइंस है और साइंस के लिए आपको यहाँ सेक्टर और इंडस्ट्री अगर आपकी चॉइस है तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, और अगर आप साइंस के सेक्टर के अकॉर्डिंग लेना चाहें, साइंस की इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग लेना चाहें तो वो भी आप यहाँ ले सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ देखते हैं कि साइंस के अकॉर्डिंग यहाँ बायोटेक्नोलॉजी हो गई और ये केमिकल पेट्रोकेमिकल्स हो गया साइंस के अकॉर्डिंग, साथ में यहाँ पर ये फर्टिलाइज़र पेस्टिसाइड्स हो गया क्योंकि साइंस में आता है। उसके अलावा food and package food science में आता है और ये जनरल सब्जेक्ट भी है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपको और भी कुछ साइंस से रिलेटेड इंडस्ट्री या सेक्टर मिलते हैं तो आप चूज़ कर सकते हैं। तो ये मैं चूज़ कर चुका हूँ। अब हम कंपनी का नाम जो है वो, जैसे ही आप ये यहाँ पे डेटा फीड करते हैं, डेटा फीड होने के बाद इंटरनल प्रोसेसिंग शुरू होती है। ये सॉफ्टवेयर काम करना शुरू करता है और कंपनीज ढूंढ के लेके आता है आपके दिए हुए सेक्टर और इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग। तो अब यहाँ पर ये कंपनीज आपको मिल गई हैं। इन कंपनीज़ के अंदर आपको जो भी कंपनीज चूज़ करनी है, जैसे यहाँ ये पहली कंपनी, दूसरी कंपनी, और इन कंपनी की खास बात यह है कि जैसे यहाँ पर ये केमिकल की कंपनी है क्योंकि हमने केमिकल सर्च किया है, और यहाँ पर ये फूड्स की है क्योंकि हमने फूड्स भी सेलेक्ट किया था। अगेन वही केमिकल सेलेक्ट किया था। ऑर्गेनिक्स साइंस का पार्ट होता है, केमिकल साइंस का पार्ट होता है। ये कुछ इंडस्ट्रीज़ जो है वो है गुड हेल्थ इंडस्ट्रीज़ क्योंकि हमने साइंस चूज़ की थी। तो ये कंपनीज़ जो है वो बेसिकली साइंस और आपने ये जो biotechnology, life sciences, chemical, petrochemicals और फर्टिलाइज़र सेलेक्ट किए थे उसके अकॉर्डिंग यहाँ आई है। आप इनमें से किसी एक कंपनी को कंपनीज चूज़ कर सकते हैं। जैसे लगातार आप चार पांच ऑप्शन दे सकते हैं इसमें। इनके स्टॉल भी दिखा रहा है ये साथ के साथ।
ये मैं चूज़ करते जा रहा हूँ, सारी कंपनीज एक साथ टच होके वहाँ पहुँच रही है। एग्जाम्पल जो है वो हम बैचलर ऑफ आर्ट्स की डिग्री के साथ लेते हैं। तो जैसे हम यहाँ बीए टच करते हैं, बीए टच करने के बाद ये हाईएस्ट क्वालिफिकेशन रहने वाली, ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास एमए वगैरह हो, मास्टर ऑफ आर्ट्स हो, तो आप वो भी यहाँ पर आके ढूंढ के टच कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी क्वालिफिकेशंस क्या है। आप बी ए एम ए हैं, आप B S C M S C हैं, आपने और कोई डिप्लोमा कर रखा है, तो वो आपको एक एक वन बाय वन चूज़ करना है। वो यहाँ आपके सामने स्क्रीन के ऊपर आते जाएंगे, ये जो यहाँ लिखा हुआ है वहाँ पे। अब हमने ये लिख लिया है। अब लिखने के बाद हम साइड में टच करेंगे, उसके बाद कंपनी सेक्टर इंडस्ट्री ढूंढेंगे। ध्यान रखिएगा, आपको बी ए एम ए है तो आप अपने चॉइस के सेक्टर्स चूज़ कीजिएगा। बेसिकली आप बी ए एम ए है तो जहाँ तक मुझे आइडिया है आप साइंस के सेक्टर और इंडस्ट्रीज़ को चूज़ नहीं करें, क्योंकि वहाँ आपको जॉब मिलने के चांसेस नहीं रहेंगे। तो आप देखिए बी ए एम ए के अकॉर्डिंग कौन से जॉब्स किए जा सकते हैं, कौन से सेक्टर या इंडस्ट्रीज़ हो सकती है। तो नीचे से ढूंढना शुरू करते हैं। इस बार हम यहाँ पर जो ट्रैवल टूरिज्म है वो ले सकते हैं, टेलीकॉम सेक्टर ले सकते हैं, साथ में रिटेलिंग ले सकते हैं। रिटेलिंग बहुत अच्छा सेक्टर होता है इस क्वालिफिकेशन के कैंडिडेट्स के लिए। टेलीकॉम एक बार स्किप करेंगे। उसके बाद में सोशल मीडिया ले लिया, रियल इस्टेट भी बहुत अच्छा सेक्टर है इस फील्ड के कैंडिडेट्स के लिए। अदर्स तो ज़रूर आपको अदर्स का जो ऑप्शन है वो हर क्वालिफिकेशन के लिए डालना है, क्योंकि अदर्स में आपको जो एक्स्ट्रा एडवांटेज या बोनस के रूप में कुछ कंपनीज दिखा दी जाएंगी। उसके बाद हम आते हैं नीचे ऊपर वापस से, तो यहाँ पर गवर्नमेंट पीएसयू डिफेंस का भी एक सेक्टर आप हर उसमें डाल सकते हैं, एजुकेशन डाल सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर ये सीमेंट डाल सकते हैं और एग्रीकल्चर, डेयरी, फॉरेस्ट्री, फिशिंग, ये एडवर्टाइजिंग एंड पीआर इवेंट्स डाल सकते हैं। तो बेसिकली आपको ध्यान रखना है आपकी एकेडमिक्स के अकॉर्डिंग, आपकी पढ़ाई के अकॉर्डिंग आपको सेक्टर और इंडस्ट्री चूज़ करनी है। अदर्स का ऑप्शन जो आता है वो आपको सब जगह डाल देना है। अब तो जब हम ये डेटा इसमें फीड करते हैं तो डेटा फीड करने के बाद में अब प्रोसेसिंग अंदर शुरू हो चुकी है सॉफ्टवेयर में और आपके सामने कंपनीज के नाम जो है वो स्क्रीन पर अपीयर हो जाएंगे।
आप अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग ये कंपनीज एक्सप्लोर कर सकते हैं।
ये कुछ कंपनीज के नाम हैं, इन कंपनीज में से आप कंपनीज चूज़ कर सकते हैं।
बस आपको अपनी डेटा जो है वो सही से डालनी है, फीड करनी है।
अब आपको पता है कि हमने जो हमारी एजुकेशन है वो बी ए एम ए कर दी है और हमने अपने सेक्टर और इंडस्ट्रीज़ जो है वो चूज़ कर लिए हैं।
आप जिस भी सेक्टर से आते हैं, जिस क्वालिफिकेशन से आते हैं, वो अच्छे से भरिएगा, कंपनीज आपके सामने अपीयर हो जाएंगी।
जैसे हम चूज़ करते हैं यहाँ पर कंपनीज़ के नाम अपने आप अपीयर हो जाते हैं।
तो ये कुछ क्राइटेरिया था जिसके अंदर आप कुछ मिनटों के अंदर अपनी पढ़ाई के अकॉर्डिंग, अपनी शिक्षा के अकॉर्डिंग कंपनीज ढूंढ सकते हैं।
आप ये कंपनीज़ के नाम देख सकते हैं। इन कंपनीज़ को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं।
इस वीडियो में इतना ही।
वहाँ जॉब फेयर में आपको ये कंपनीज़ मिलने वाली है।
हमारे जितने भी एस वाई जी इस जॉब फेयर में जॉब के लिए जा रहे हैं उन सभी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।